नमस्कार, आप देख रहे हैं Dtv Bharat और आपके साथ मैं हूं निभा सिंह। कोरोना की दूसरी लहर में सरकार ने सभी स्कूलों को बंद कर दिया था, एग्जाम को कैंसिल कर दिया था, लेकिन जो दसवीं CBSE के जो दसवीं क्लास के जो बच्चे हैं उन्हें इंटरनल एग्ज़ाम के ज़रिए प्रमोट कर दिया था। लेकिन फिर सवाल ये खड़े हो रहे थे कि और जो एग्ज़ाम है, ट्वेल्थ के एग्ज़ाम है और फिर प्रतियोगी परीक्षा है वो कब होगी। तो मैं आपको ये जानकारी दे दूं कि फ़िलहाल इसको लेकर के केंद्रीय शिक्षा मंत्री बैठक कर रहे हैं और इस बैठक में सभी तरह के जो प्रश्न हैं उसका उत्तर आप लोगों को मिल जाएगा। हम इसकी पूरी जानकारी देंगे। फिलहाल बैठक चल रही है तो इससे जुड़ी हम आपको जानकारी देते हैं इस बैठक में कौन-कौन शामिल हुए हैं, फिलहाल निर्णय क्या निकला है वो हम इस बैठक के बाद बताएंगे। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक आज मीटिंग का आयोजन किए हैं। इस मीटिंग में बारहवीं की बोर्ड परीक्षा और अन्य एंट्रेंस एग्जाम के आयोजन पर चर्चा हो रही है। वहीं इस बैठक में देश भर के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के शिक्षा मंत्रियों, शिक्षा सचिवों और राज्य परीक्षा बोर्डों के अध्यक्षों और स्टॉक होल्डर शामिल होंगे। यह वर्चुअल मीटिंग फिलहाल चल रही है। बता दें कि इस बैठक की अध्यक्षता केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कर रहे हैं। वहीं इस संबंध में केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने ट्वीट कर यह जानकारी दी और कहा कि राज्य सरकार के सभी शिक्षा मंत्रियों और सचिवों से इस बैठक में शामिल होने और आगामी परीक्षाओं के संबंधित में अपने विचार साझा करें और साथ ही साथ उन्होंने अनुरोध भी किया। हम आपको बता दें कि कोरोना की दूसरी लहर में लगातार ये जो मरीज मिल रहे हैं, इसको देखते हुए सरकार ने स्कूल, कॉलेज और एग्ज़ामों को कैंसिल कर दिया था, रद्द कर दिया था। लेकिन बहुत ज़्यादा ये लॉस हो रहे थे विद्यार्थियों के लिए, बहुत बुरी खबर थी क्योंकि स्कूल को कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए खोलने के बाद फिर दोबारा से स्कूलों को बंद कर दिया था। और लेकिन ये भी फिलहाल चर्चा नहीं हो रही थी कि एग्ज़ाम कब कब होंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो एग्ज़ाम का इंतज़ार कर रहे थे, आगे की परीक्षा का इंतज़ार कर रहे, तैयारी करने के बाद भी परीक्षा को कैंसिल कर दिया गया, जिसके बाद अब ये फैसला होने जा रहा है कि ट्वेल्थ बोर्ड के, CBSE बोर्ड के एग्ज़ाम्स कब होंगे और साथ ही साथ एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होंगे, प्रतियोगी परीक्षा कब होगी, ये सारे पे आज निर्णय लिया जाएगा। तो फिलहाल हम आपको बता दें कि मीटिंग चल रही है, केंद्रीय शिक्षा मंत्री के साथ कई बड़े-बड़े मंत्री मीटिंग में शामिल हैं और जल्द ही फैसला हो जाएगा कि CBSE ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स कब होंगे, एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होंगे या प्रतियोगी परीक्षा कब होगी। तो जल्द ही फैसला आ जाएगा और हम आपको वो जानकारी दे देंगे। तो फिलहाल बने रहे dtvbharat के साथ। नमस्कार।